देश के दक्षिणी राज्यों में चक्रवात मिचौंग का कहर देखने को मिल रहा है। चेन्नई में भारी बारिश और तेज हवाओं के बाद इससे संबंधित घटनाओं में कम से कम आठ से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। सबवे और सड़कों को बंद कर दिया गया है। मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने राहत शिविरों का निरीक्षण भी किया। रनवे पर पानी भर जाने की वजह से हवाई अड्डे पर उड़ान संचालन भी पूरी तरह से प्रभावित है। कई उड़ानें रद्द करनी पड़ी हैं। मौसम विभाग के माने तो सोमवार को एक गंभीर चक्रवाती तूफान में बदल गया और मंगलवार की सुबह दक्षिणी आंध्र प्रदेश के तट को पार करने की संभावना जताई जा रही है। सोमवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने चक्रवात मिचौंग से चुनौतियों को लेकर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और पुडुचेरी के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक भी की थी। उन्होंने स्थिति से निपटने के लिए केंद्र सरकार से सहायता का आश्वासन दिया। मिचौंग के आज आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट पर नेल्लौर और मछलीपट्टनम के बीच टकराने की संभावना है। साथ ही साथ उन्होंने एक पोस्ट भी किया है और कहा कि चक्रवात मिचौंग को लेकर उठाए जाने वाले एहतियाती उपायों पर चर्चा हुई है। लोगों की जान बचाना हमारी पहली प्राथमिकता है। केंद्र सरकार आंध्र प्रदेश को सभी आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। राज्य में एन डी आर एफ के जवान पहले से ही कम है। जरूरत पड़ने पर हमने मदद के लिए और टीमें तैयार कर रखी हैं। चेन्नई में भारी बारिश की वजह से गंभीर जलभराव हो गया है और निचले इलाकों में जलस्तर बढ़ने की वजह से सड़कों पर मगरमच्छ भी देखे गए। इसके अलावा शहर के कई मेट्रो स्टेशन के पास जलभराव हो गया है। सेंट थॉमस मेट्रो स्टेशन पर चार फीट तक पानी जमा हुआ है। तमिलनाडु सरकार ने चेन्नई, कांचीपुरम, तिरुवल्लुर और चेंगलपट्टू जिलों में सोमवार और मंगलवार को सार्वजनिक छुट्टी की घोषणा की है। इसने मिचौंग के मद्देनजर निजी कंपनियों के कर्मचारियों से घर के काम करने का आग्रह किया है। दूध आपूर्ति और स्वास्थ्य सुविधाएं जैसी आवश्यक सेवाएं चालू रहेंगी। चक्रवात से संबंधित आपदा प्रबंधन के लिए भारतीय रेलवे ने मंडल और मुख्यालय दोनों स्तरों पर एक आपातकालीन नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है। ईस्ट कोस्ट रेलवे ने एहतियाती कदम उठाते हुए अपने अधिकार क्षेत्र में कुल साठ ट्रेनें रद्द कर दी हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि एन डी आर एफ ने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और पुडुचेरी में इक्कीस टीमें तैनात की हैं। मिचौंग के मद्देनजर आठ ज्यादा टीमों को रिजर्व में रखा गया है। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक राष्ट्रीय संकट प्रबंधन समिति यानी कि एन सी एम सी को इसकी जानकारी दी गई है। पाँच दिसंबर के लिए I am D ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है और पूर्वानुमान लगाया है कि मलकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति और गंजम के पांच जिलों में एक या दो जगहों पर भारी से भारी बारिश हो सकती है।